आलू की फसल में आपने देखा होगा कि आपकी आलू की फसल बहुत ही अच्छी चल रही है, बढ़वार बहुत ही अच्छी है, लेकिन जब एंड में उसकी खुदाई करती है तो पैदावार कम निकलती है। जी हाँ किसान भाइयों, आज मैं इसी पर पूरी चर्चा करने वाला हूँ। ऐसी कौन सी स्प्रे में कौन सी ऐसी दवा डालें कि आपके आलू का साइज बढ़ जाए। अगर आपके आलू की फसल कमज़ोर दिख रही है तो उसका भी मैं एक सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। अगर आपकी फसल ठीक ठाक है, आलू को मोटा करना है उसकी दवा बताने वाला हूँ। अगर आपके आलू की आल यानी वानस्पतिक वृद्धि कम है तो आज मैं एक ऐसी इस वीडियो में दवा बताने वाला हूँ। एंड के स्प्रे में आप जब आपका आलू साठ से पैंसठ दिन का हो जाए तो आप उस tonik का प्रयोग कर सकते हैं और अच्छी पैदावार ले सकते हैं। तो चलिए किसान भाइयों, मेरा नाम है विक्रम तोमर और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल फसल समाधान। पहले जान लेते हैं अगर आपके आलू की फसल अच्छी है, आलू की वानस्पतिक वृद्धि अच्छी है, बढ़वार अच्छी है तो उसके लिए हम क्या लगाएं। किसान भाइयों, जब आपके आलू की फसल साठ से पैंसठ दिन की हो जाए तो आपको ये करना है कि आप तो किसान भाइयों, जो आपके आलू की ऊपरी बढ़वार हो रही है, ज़्यादा ऊपरी बढ़वार वानस्पतिक वृद्धि हो रही है, उसको आपको रोकना है। उसके लिए आप जो स्प्रे में दवा डालनी है वह डालनी है लिहोसिन। लिहोसिन किसान भाइयों बासप कंपनी की आती है। अगर हम इसकी डोज की बात करें तो इसे आप ढाई सौ एम एल प्रति एकड़, जी हाँ किसान भाइयों, मात्रा को ज़्यादा ना करें, ढाई सौ एम एल प्रति एकड़ ही डालें। अगर आप साठ से पैंसठ दिन पर लिहोसिन का प्रयोग करते हैं तो किसान भाइयों यह यह काम करेगा कि जो आपके आलू की ऊपरी बढ़वार ज़्यादा बढ़वार हो रही है उसे रोकेगा। अगर अगर आपके आलू की बढ़वार कम है तो उसे ज़्यादा करेगा लियो। तो किसान भाइयों, अगर आप लिहोसिन का प्रयोग करते हैं तो यह ऊपरी बढ़वार को रोकेगा और जो आपके आलू के कंद हैं उसको मोटा करेगा। तो आप लिहोसिन का प्रयोग साठ से पैंसठ दिन पर ढाई सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से आप किसी फंजीसाइड के साथ कर सकते हैं। किसान लिहोसिन के साथ आप एन पी के का भी प्रयोग कर सकते हैं। इस, इसको आपको लेना है जीरो जीरो पचास। जी हाँ किसान भाइयों, यह भी आलू मोटा करने में सहायक होता है। तो किसान भाइयों, अब आगे बढ़ते हैं, अब जान लेते हैं अगर आपके आलू की फसल कमज़ोर है तो वह हम कौन सा tonik लगाएं। किसान भाइयों, आपको लगाना है पोषक सुपर स्टार। इसमें जिब्रेलिक एसिड होता है, इसके साथ साथ और भी माइक्रोन्यूट्रिएंट तत्व रहते हैं। अगर आप पोषक सुपर स्टार का प्रयोग ढाई सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से करते हैं तो आपके जो आलू की फसल है, पैदावार है, वो अच्छी निकलेगी। इसमें जिब्रेलिक होता है और भी तत्व रहते हैं जिसके कारण आलू की फसल अच्छी निकलती है। बहुत ही किसान इसको लगाते हैं और अच्छा मुनाफा, अच्छी पैदावार इस tonik से पाते हैं। इस किसान भाइयों, आप साठ से पैंसठ दिन पर पोषक सुपर स्टार जो कृषि रसायन कंपनी का आता है, इसे आप ढाई सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से अगर आप अपने आलू की फसल में लगाते हैं तो आपकी जो आलू की फसल कमज़ोर है वह ठीक हो जाएगी और जो आलू के कंद हैं उसको मोटा करने में यह बहुत ही सहायक होता है। तो आप पोषक सुपर स्टार का प्रयोग कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, पहला tonik बताया है मैंने लिहोसिन, जो बासव कंपनी का आता है। इसे आप 65se70 din par 250 M L प्रति एकड़, जब आपकी आलू की बर्बाद ज़्यादा हो रही हो। अगर आपके आलू की फसल कमज़ोर है तो आपको लेना है पोषक सुपर स्टार, जो कृषि रसायन का कंपनी का आता है। इसे भी आप 250 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से लगा सकते हैं। दोनों स्थिति देख लीजिए, आपकी आलू की स्थिति क्या है, तो आप उनमें से tonik का चुनाव करके आप अपने आलू की फसल में स्प्रे कर सकते हैं। पैदावार अच्छी निकलेगी, मोटा आलू हो जाएगा। ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे फसल समाधान चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। जय हिंद, जय किसान।